Hi friends, welcome to my channel. तो आज हम आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्पाइसी और बहुत ही कुरकुरे करारे कटहल की पकौड़ा रेसिपी। तो ये पकौड़ा बनाना भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक प्यार भरा रिक्वेस्ट है कि आप अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर पकौड़ा बनाने के लिए कटहल का फ्रूट ले लिया है, जिसको हमारे यहाँ पर कुआ भी बोलते हैं। तो एक कुआ को हमने दो भाग में कट कर लिया है और इसका बीज को हमने निकाल दिया है। अब हम इन सभी को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अब हम इन सभी कटहल को कुआ को एक बड़ा बर्तन में डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे गर्म पानी। गर्म पानी डालने से क्या होता है कि इसका गम जो है ना वो निकल जाता है और थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाता है कुआ। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक प्यार भरा रिक्वेस्ट है कि ये आज का रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब नमक। नमक डालकर इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे और पाँच से सात मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पर पकौड़े के लिए मसाला बनाकर तैयार करूँगी। तो मसाला बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक सिलबट्टा। सिलबट्टा को हमने यहाँ पर अच्छे से क्लीन करके ले लिया है। अब हम उस पर डाल देंगे दो हरी मिर्च काट कर और एक सूखी मिर्च काट कर और लहसुन की कुछ कलियाँ डाल देंगे और एक चम्मच के करीब जीरा और आधा चम्मच के करीब काली मिर्च। अब हम इन सभी को दरदरा से पीस लेंगे। आप चाहे तो इस मसाला को मिक्सर में भी पीस सकते हैं, लेकिन मिक्सर में भी दरदरा सा ही पीसिएगा, फाइन पेस्ट मत बनाइएगा। तो यहाँ पर मसाला हमारा पीसकर तैयार हो गया है। तो इसी तरह से मसाला को पीस लेनी है। तो यहाँ पर कटहल को रखे हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं। तो इसी तरह से हम कटहल को क्लीन कर लेंगे और कटहल हमारा थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है, तो पानी से हम छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये कटहल के पकौड़े बाकी के पकौड़े से बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में, तो आप सभी एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर देखिए सभी कटहल को हमने छान लिया है। अब हम इन कटहलों को डाल देंगे एक बड़ी बर्तन में। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक। हमने यहाँ पर आधा चम्मच के करीब नमक डाल दिया है। उसके बाद इसमें डाल देंगे हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर हमने यहाँ पर आधा चम्मच के करीब डाली हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे जो मसाला हमने पीस कर रखी थी उसको हम डाल देंगे। अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कटहल में अच्छे से मसाला कोटिंग होने तक मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसी तरीके से आप अपने मनपसंद चीज़ों का पकौड़ा बनाकर खा सकते हैं, जैसे कि आलू की भी पकौड़ा बनाकर खा सकते हैं, बैंगन की भी खा सकते हैं। तो आप अपने मनपसंद चीज़ों का पकौड़ा बनाकर खा सकती है। इस तरीके से पकौड़ा बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। हमने यहाँ पर एक कढ़ाई गरम करके उसमें तेल डाल दिया है। तेल गरम हो रही है तब तक इधर हम घोल बना लेंगे पकौड़ा तलने के लिए। तो हमने यहाँ पर एक कप के करीब बेसन ले लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। स्वाद के हिसाब से हमने इसमें नमक डाल दिया है। अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे और थोड़ी सी अजवाइन।
अब इन सभी को मिक्स कर लेंगे, अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक प्यार भरा रिक्वेस्ट है, अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। अब हम इसमें डाल देंगे मसाला जो हमने पीस कर रखी थी, उसको थोड़ा सा बचा लिया था। अब थोड़ी थोड़ी पानी डालकर इसको घोल बना लेंगे। तो घोल हमने यहाँ पर गाढ़ा सा बनाना है, पतला घोल नहीं बनाना है। तो इसी तरह से हम थोड़ी थोड़ी पानी डालकर घोल बना लेंगे। ये घोल हमने सिर्फ बेसन से बनाकर तैयार किया है, चावल का आटा वगैरह कुछ नहीं डाली हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया का पत्ता, एक बार फिर से मिला लेंगे। तो देखिए इसी तरह से घोल बना लेनी है, ज़्यादा पतला नहीं करनी है, थोड़ा गाढ़ा ही रखनी है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब तेल। इससे क्या होता है कि पकौड़ा बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होती है। तेल डालकर इसको मिला लेंगे। अब हम इन कटहल को बेसन में ऐड कर देंगे। अब इन सभी कटहल को हम इसी तरह से बेसन में ऐड कर देंगे। तो तेल हमारा यहाँ पर गर्म हो गया है। तो देखिए इसी तरह से सभी कटहल को हम बेसन में इसी तरह से कोट करके और तेल में डाल देंगे। कटहल को बेसन में ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे। तो इसी तरह से हम कटहल को अच्छे से बेसन में कोट करके तेल में डाल देंगे। गैस को फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है। हाई फ्लेम में पकौड़ा को नहीं तलनी है, नहीं तो पकौड़ा क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इसी तरह से अलटते पलटते पकौड़ा को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सबको मेरे वीडियोज़ कैसे लगते हैं और कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो यहाँ पर सभी पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है। पकौड़ा बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही स्पाइसी बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो आप इस पकौड़े की चाय के साथ खाइए, अपने पसंद के चटनी के साथ खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो फ्रेंड्स, आप सब किस तरीके से कटहल के पकौड़ा बनाकर खाते हैं कमेंट में एक बार ज़रूर शेयर करिएगा। और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।